Hello students, I hope you all are good. So today we are going to start our new video of English. Lesson number 9, Divide and Eat. So ये हमारी क्लास फोर्थ की इंग्लिश की बुक है। इसका हम न्यू लेसन स्टार्ट करने जा रहे हैं divide and eat. बाकी ऑल लेसन मैं ऑलरेडी आपको प्रोवाइड करा चुकी हूँ चैनल पे। ये नया लेसन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं divide and eat, and then एक लेसन और रह जाएगा हमारा, सो फिर ये हमारी बुक डन हो जाएगी। सो divide and eat जो स्टोरी है ये किसने लिखी है? सुधा मूर्ति ने। सुधा मूर्ति राइटर है इस स्टोरी की। एंड divide and eat ये जो लेसन का नेम है डिवाइड, डिवाइड तो आपने सुना होगा। किस सब्जेक्ट में ये वर्ड सुना है आपने डिवाइड? Maths, yes. सो हमने ये जो वर्ड है डिवाइड कहाँ सुना है? मैथ्स में। एंड ईट माने खाना। क्या खाने को डिवाइड करने वाला कुछ हम इसमें पढ़ने वाले क्या? जो भी हम कुछ खाते हैं उसे डिवाइड करना है क्या? अब आपके माइंड में क्वेश्चंस अराइज हो रहे होंगे ना, कई सारे क्वेश्चंस अराइज हो रहे होंगे कि क्या डिवाइड करके खाया, आ, खाने को डिवाइड किया, क्या किया, कैसे किया, टू पार्ट, कितने पार्ट्स में डिवाइड किया उसने खाने को, ये सारे क्वेश्चंस आपके माइंड में आ रहे होंगे। सो नाउ आप क्या देखेंगे हम वार्म अप। वार्म अप में गिवन है unscramble the words given here and say what they have in common. Unscramble करना है वर्ड्स को, मतलब क्या करना है आपको, इसको गलत लिखा हुआ है, इसको आपको ठीक से अरेंज करके लिखना है। जैसे ये वर्ड्स लिखे A R E S H, I V I D D E, L S P T I, कई सारे दिए हुए हैं। जैसे इसका हो गया डिवाइड, स्प्लिट, ठीक है। आपको अपने अकॉर्डिंग ये बाकी तीन भी आप सॉल्व करेंगे जो भी इनके आंसर्स होंगे, लाइक like, जो भी आपको लगता है सुरेश, हरीश, जो भी है आप इसको सॉल्व करेंगे। So now come to the story. अब हम स्टोरी स्टार्ट करते हैं, रीडिंग स्टार्ट करते हैं अपनी स्टोरी अब स्टार्ट करते हैं। सो स्टार्ट करते हैं। Once upon a time there were two brother. एक बार की बात है, दो भाई थे। तो वर वेरी ट्विंस, दोनों क्या थे? ट्विंस थे। दे वर वेरी डिफरेंट, दोनों काफी डिफरेंट थे। अब डिफरेंट मतलब क्या चीज डिफरेंट थी उनके अंदर? While Ramesh was well built, cheerful and always ready to help people in need. मतलब एक बॉय का नाम क्या था, एक ब्रदर का रमेश, और उसका नेचर कैसा था? काफी अच्छा था, स्ट्रांग था और हमेशा दूसरों की हेल्प करने के लिए रेडी रहता था। Suresh was thin, quiet and miser. The brother did not get along well with each other and spend all their time quarrelling. और जो सुरेश था वो अपोजिट था, मतलब वो क्या चाहता था? उसकी क्या विश थी कि उसके पास मनी हो। वो मनी को सेव रखना चाहता था, कभी भी स्पेंड नहीं करता था। जितना हो सके अपनी मनी को सेव करके रखता था। अब ये दोनों भाई डिफरेंट थे, एक दूसरों की हेल्प करता था और एक को सिर्फ पैसे कलेक्ट करना पसंद था, अपने पास बहुत सारे पैसे होने चाहिए, उसे ये चीज अच्छी लगती थी। और पतला दुबला था और शांत स्वभाव का था। तो ये जो दोनों भाई थे ना, इन दोनों की आपस में नहीं बनती थी, ये साथ नहीं रहते थे, जब भी होते थे लड़ते थे, क्वारलिंग, लड़ते झगड़ते रहते थे। When they were 20 years old, अब जब वो बड़े हो गए, 20 इयर्स के हो गए, they decided to leave their village and go to the big city to make a living. उन्होंने डिसाइड किया कि अब वो गांव छोड़ के शहर जाएंगे और वहां पे अपना दुनिया वहीं पे जिएंगे, लीव वहीं पे रहेंगे। It was a hot day and when they reached a huge banyan tree standing under its soothing shade, they finally agreed on something, that they were very hungry. अब जब बहुत गर्मी का दिन था, चले जा रहे थे वो। अब जब वो बनियन ट्री के पास से गुजरे तो दोनों वहां खड़े खड़े थक गए थे और दोनों बोलते हैं, दोनों एक बात पे एग्री होते हैं। वो बात क्या थी कि दोनों ही हंग्री थे, भूखे थे। Knowing well they would argue bitterly if they had to share their lunch. Their mother had packed two lunch boxes. जब उनकी मदर थी ना, उन्हें पता था कि अगर वो एक लंच पैक करके भेजेंगी तो दोनों भाई लड़ेंगे, इसलिए उन्होंने दोनों का लंच अलग-अलग पैक किया। क्या किया? अलग-अलग पैक किया। So now come to the next page. The brothers washed their hands in a nearby stream and opened their boxes. जो भाई थे ना दोनों, उन्होंने अपने हाथ धोए और एक स्ट्रीम, नदी जो वहां पे पानी बह रहा था वहां पे हाथ धोए और अपना लंच बॉक्स ओपन किया। To their surprises, they saw that while Ramesh had been given 3 parathas, there were only 2 in Suresh tiffin box. अब वो दोनों सरप्राइज थे, रमेश के लंच बॉक्स में 3 पराठा थे और सुरेश के 2। Perhaps their mother thought Ramesh with his hearty appetite would need to eat more. तो जो उनकी मदर थी उन्होंने क्या सोचा होगा, रमेश लंबा बड़ा है, काफी हेल्दी है, तो उसे भूख ज्यादा लगेगी, इसलिए उन्होंने उसे एक चपाती एक पराठा एक्स्ट्रा दे दिया। बट सुरेश अपसेट था इस बात से भी कि उसे एक एक्स्ट्रा क्यों मिली। As they were start about to eating, a traveler came up to them and said, Brothers, I am sorry to interrupt your meal, but I have lost my way. I am very hungry.
तो वो क्या बोलता है, एक ट्रैवलर होता है जो वहाँ पे ट्रैवल कर रहा होता है और आके बोलता है, ब्रदर मैं ना सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ। इंटरप्ट माने क्या होता है कि किसी चीज के लिए रोकना किसी को। मैं आपसे मतलब हम किसी से बात कर रहे हैं, उनके वो खाना खाने जा रहे हैं तो उन्हें रोक के बात कर रहे हैं ना, इसलिए वो सॉरी कहते हैं कि मैं तुम्हें रोक रहा हूँ, मैंने रास्ता भटक गया हूँ और मुझे बहुत ही भूख लगी है। I have money in my pocket but where can I buy food in this forest. वो कहते हैं मेरे पास पैसे तो हैं बट मैं इस जंगल में कहाँ से फूड परचेज करूँ, कहाँ से खरीदूं। If you share your food with me I will pay you for it. अगर आप मुझसे अपना फूड शेयर करेंगे तो मैं आपको उसके लिए पे करूँगा, मीन्स पैसे दूँगा रिटर्न में। तो ये बात किसने बोली? किसने बोली? उस ट्रैवलर ने। किससे बोली? सुरेश एंड रमेश से। तो अब उसने बोल तो दी, क्या सुरेश और रमेश इस चीज के एग्री हुए? आपको क्या लगता है, क्या वो एग्री हुए होंगे या नहीं? और हुआ होगा तो कौन एग्री हुआ होगा, दोनों एग्री हुए थे कि नहीं इस बात में, ये आप बताएँगे मुझे। नाउ नेक्स्ट वीडियो में हम आगे कंटिन्यू करेंगे कि आगे क्या होता है, और अगर एग्री होते हैं तो वो खाना डिस्ट्रीब्यूट करते हैं और ट्रैवलर उन्हें रिटर्न में कितने पैसे देता है, ये सब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो, आज के लिए इतना ही। Thank you for watching my video students and don't forget to share, subscribe and comment my comment about my video.